हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical vats. तो दोस्तों, काफ़ी दिनों से हम लोग इंतज़ार कर रहे थे कि इंडिया में Realme 8 5G phone कब लॉन्च होगा। तो दोस्तों, आज फाइनली इंडिया में Realme 8 5G phone launch हो गया है। मैं इसका प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस रखा गया है इंडिया में चार और एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट का पंद्रह हज़ार रुपये और आठ एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट का मैं बात करूँ तो इसका प्राइस रखा गया है इंडिया में सत्रह हज़ार रुपये। तो दोस्तों, छः जी बी रैम वाला कोई भी वेरिएंट को लॉन्च नहीं किया गया है इंडिया में, लेकिन सत्रह हज़ार में Realme का narzo 30 Pro भी फ़ोन आता है। मतलब कि realme 8 5G और Realme Narzo 30 Pro 5G, ये दोनों फ़ोन में से आप लोग को कौन सा फ़ोन को चूज़ करना चाहिए, तो ये जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को आप लोग को लास्ट तक देखना है और कुछ भी नहीं करना है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं डिज़ाइन के बारे में बात कर लेता हूँ। जैसे कि आप लोग अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि दोनों ही का बैक साइड में प्लास्टिक फिनिश ही देखने को मिल जाता है, मतलब कि बैक साइड में कोई भी ग्लास फिनिश देखने को नहीं मिलता है। अब आप लोग नीचे कमेंट में मुझे ये बताइए कि आप लोग को डिज़ाइन बेटर किसका लगा, realme 8 5G का लगा या फिर Realme Narzo 30 Pro का डिज़ाइन बेटर लगा। अब देखिए, मैं डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो दोनों ही फ़ोन में 6.5 इंच का एक फुल एच डी प्लस वाला डिस्प्ले मिलता है, लेकिन realme 8 5G जो फ़ोन आता है ये फ़ोन 90 हर्ट्ज़ के साथ ये आता है। लेकिन वही मैं बात करूँ Realme Narzo 30 Pro के बारे में, इसमें 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिल जाता है। तो जाहिर सी बात है बेनिफिट किसमें मिल जाता है, Realme का narzo 30 Pro में। अब देखिए, मैं सेल्फी कैमरा के बारे में बात करूँ तो दोनों ही फ़ोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है पंच होल के साथ। अब मैं रियर कैमरा के बारे में बात करता हूं तो दोनों ही फ़ोन में ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। देखिए, realme 8 5G phone में मिलता है पहला 48 मेगापिक्सल का एक मेन कैमरा, और जो तीसरा और सॉरी मैं तीसरा बार बार बोल देता हूँ, और जो दूसरा और तीसरा कैमरा इसमें मिलता है दो दो मेगापिक्सल का, वही मैक्रो और डेप्थ सेंसर। मतलब ये दो दो मेगापिक्सल हम लोग का पीछा कब छोड़ेगा मुझे ये जानकारी कुछ भी नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं बात करूँ Realme Narzo 30 Pro के बारे में, इसमें मिल जाता है पहला 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा जो कैमरा मिलता है 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है, और जो तीसरा कैमरा है वही 2 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों बेनिफिट जो उसमें मिल जाता है Realme का narzo 30 Pro में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाता है, जो कि realme 8 5G phone में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को नहीं मिलता है। तो इसमें आप लोग को जाहिर सी बात है बेनिफिट मिलेगा, लेकिन आप लोग को एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, तो आप लोग realme 8 5G के साथ जा सकते हैं। वहीं मैं बैटरी के बारे में बात करूँ तो दोनों ही फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच का बिग बैटरी देखने को मिल जाता है, लेकिन realme 8 5G phone में मात्र 18 वाट फास्ट चार्जिंग का ही सपोर्ट मिलता है, लेकिन Realme Narzo 30 Pro में 30 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो बेनिफिट किसको मिलता है? जाहिर सी बात है, इसमें भी Realme Narzo 30 Pro को बेनिफिट चला जाता है। तो अब मैं आप लोग को बता देता हूँ प्रोसेसर के बारे में। Realme 8 5G में मिल जाता है डायमेंसिटी जो MediaTek का प्रोसेसर है 700, हाँ ये प्रोसेसर मिल जाता है realme 8 5G में। लेकिन वही मैं बात करूँ Realme Narzo 30 Pro की, तो इसमें मिल जाता है डायमेंसिटी का 800U वाला प्रोसेसर, हाँ जो कि बेटर प्रोसेसर है मैं कंपेयर करूँ डायमेंसिटी 700U से। हाँ तो ज़्यादा कुछ अंतर देखने को नहीं मिलता है, दोनों ही प्रोसेसर जो है सात नैनोमीटर पे बेस है और दोनों ही का मैं अंतुतु स्कोर की बात करूँ तो लगभग 3000 के करीब है दोनों ही का अंतुतु स्कोर। देखिए मीडियाटेक का जो जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर है, मतलब कि वो फोर जी प्रोसेसर है, जो कि देखिए डायमेंसिटी का 700 जो प्रोसेसर है लगभग लगभग दोनों सेम है, सिर्फ ये फ़र्क है कि ये एक फाइव जी फ़ोन है और थोड़ा सा बेटर है, सेवन नैनोमीटर पे ये प्रोसेसर बेस्ड है, मतलब कि <laughs> बेस्ट नहीं बेस है। मैं बेस्ट क्या क्या बोलने लगा हूँ वीडियो में पता नहीं, हाँ बेस है। और देखिए वहीं मैं फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में बात करूँ तो दोनों ही का साइड में मिल जाता है और दोनों ही फ़ोन में फेस अनलॉक का सिस्टम भी मिल जाता है, ट्रिपल स्लॉट भी देखने को मिल जाता है realme 8 5G में, लेकिन हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिल जाता है Realme का narzo 30 Pro में, तो ये दिक्कत है। वही मैं वेट के बारे में बात करूँ तो realme 8 5G का वेट है 185 ग्राम, लेकिन Realme Narzo 30 Pro इस मामले में थोड़ा सा भारी है, इसका वेट है 194 ग्राम। तो ये सब ठीक है। अब मैं आ जाता हूँ दोनों ही फ़ोन में से आप लोग को कौन सा फ़ोन को परचेस करना चाहिए। देखिए सचमुच आप लोग को एक फाइव जी वाला फ़ोन चाहिए तो आप दोनों ये फ़ोन परचेस कर सकते हैं, ये दोनों, हाँ ये दोनों ही फ़ोन आप लोग परचेस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको फाइव जी का अभी ज़रूरत नहीं है, जो कि अभी इंडिया में आने में काफ़ी ज़्यादा लेट है, एक साल तो मतलब मान के चलिए अभी लेट है, तो ही आप लोग ये दोनों फ़ोन को ख़रीद सकते हैं। चाहे मैं बात करूँ Realme Narzo 30 Pro के बारे में या मैं बात करूँ realme 8 5G के बारे में, इसमें काफ़ी डाउनग्रेड देखने को मिल जाता है। इससे अच्छा realme 8 फ़ोन आता है, उसमें एमोलेड वगैरह डिस्प्ले मिल जाता है, फास्ट चार्जिंग आप लोग को उसमें बेटर मिल जाता है, मात्र उसका भी प्राइस है पंद्रह हज़ार रुपये। उसमें चौंसठ मेगापिक्सल का भी कैमरा मिलता है, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है। लेकिन दोस्तों आप लोग को realme 8 5G में नहीं मिलता, ना ही narzo 30 Pro में मिल जाता है। तो अब मैं जाता हूँ आप लोग को कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। देखिए पंद्रह हज़ार आपका बजट है तो ही आप लोग को Realme 8 5G phone लेना है, मतलब कि पंद्रह हज़ार में ये बेस्ट है। लेकिन दो हज़ार आप लोग एक्स्ट्रा लगा के Realme का narzo 30 Pro तब लें। देखिए आप लोग को क्या बेनिफिट मिलेगा, 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलेगा, जो कि 90 हर्ट्ज़ मतलब काफ़ी हो सकता है आप लोग के लिए। और इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाता है, और इसमें क्या मिल जाता है, बेटर थोड़ा सा प्रोसेसर मिल जाता है, और इसमें बेटर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो ही आप लोग Realme का narzo 30 Pro लें। आप लोग को सचमुच एक फाइव जी का ज़रूरत है, मतलब फाइव जी फ़ोन का ज़रूरत है, तो ही आप लोग को लेना चाहिए realme 8 5G। या फिर आप लोग का बजट है एकदम पंद्रह हज़ार रुपये, उससे आप लोग ऊपर नहीं जा सकते हैं। तो आप लोग ले सकते हैं रियलमी का 8 5G, नहीं तो और काफ़ी सारा मार्केट में फ़ोन अवेलेबल है, जैसे रेडमी का Note 10 Pro, Note 10 Pro Max, Realme का 8, 8 Pro, ये सारा चीज़ अवेलेबल है, तो ही आप लोग लें। फिलहाल दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हाँ, इस वीडियो को जो है शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए आज का वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।